Lok Sabha चुनाव से पहले Congress की मुश्किलें बढ़ती जा रही है। Rahul Gandhi यात्रा निकालकर Congress की जीत के दावे कर रहे हैं, लेकिन हकीकत क्या है इसका खुलासा Congress और इंडी गठबंधन के नेता ही कर रहे हैं। Mamata Banerjee ने कह दिया है कि Congress के लिए 40 सीटों पर जीतना भी मुश्किल हो सकता है। वहीं ममता ने Congress को वाराणसी और प्रयागराज में BJP को हराने की भी चुनौती दे दी है। वहीं दूसरी तरफ Congress अध्यक्ष Mallikarjun Kharge ने भी माना है कि BJP 400 सीटों पर जीत दर्ज करने जा रही है। दोस्तों, सच की अच्छी चीज ये है कि उसे बिना डरे कोई भी आसानी से बोल सकता है, लेकिन अगर वो सच किसी को चुभ गया और खास तौर पर आपका बॉस हो तो सच कहने की कीमत भी काफी भारी होती है। शुक्रवार को Rajya Sabha में विपक्ष के नेता Mallikarjun Kharge ने भी कुछ ऐसा ही कर दिया कि हो सकता है कि खड़गे से सोनिया गांधी और Rahul Gandhi नाराज हो जाएं, क्योंकि खड़गे की बात से PM Modi को तो मजा आ गया है, लेकिन गांधी परिवार को शायद बिल्कुल मजा नहीं आया होगा। उन्होंने जरूर सोचा होगा कि आखिर क्या बोल रहे हैं खड़गे, लेकिन वायरल वीडियो से Congress की भारी फजीहत हो गई है। Rahul Gandhi यात्रा के जरिए लोगों को Congress के साथ जोड़ना चाह रहे हैं, लेकिन BJP ने वीडियो वायरल कर Congress की नींद उड़ा दी है। वहीं Rahul Gandhi के लिए बोलना मुश्किल हो गया है। क्या है खबर और कैसे वायरल वीडियो से Congress बैकफुट पर आ गई है, बताते हैं आपको सब कुछ इस रिपोर्ट में। दरअसल संसद के बजट सत्र में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के अभिभाषण पर धन्यवाद प्रस्ताव पर चर्चा के दौरान कई ऐसे लम्हे भी आए जब सत्ताधारी पक्ष ठहाके लगाकर हंसने लगा। दरअसल Rajya Sabha में नेता प्रतिपक्ष Mallikarjun Kharge ने कहा कि प्रचंड बहुमत हासिल करने वाली भाजपा आगामी Lok Sabha चुनाव में 400 से अधिक सीटें जीतने के दावे कर रही है। खड़गे ने सत्तारूढ़ BJP के चुनावी नारे अब की बार 400 पार का जिक्र करते हुए टिप्पणी की कि इस बार भाजपा आगामी Lok Sabha चुनाव में 400 सीटों का आंकड़ा पार करने की ओर अग्रसर है। वहीं Rajya Sabha के इस दुर्लभ घटनाक्रम पर BJP ने अपने आधिकारिक सोशल मीडिया एक्स के हैंडल पर खड़गे का वो वीडियो शेयर किया है। BJP ने खड़गे के संबोधन की क्लिप शेयर कर लिखा है कि PM Modi की प्रतिक्रिया ऐसे है मानो वो कहना चाह रहे हो कि उन्हें घृणा करने वाले नए लोग चाहिए, नफरत करने वाले पुराने लोग फैन बन चुके हैं। वहीं खड़गे ने यह भी कहा कि PM Modi कहीं इस चुनाव को आखिरी चुनाव न घोषित कर दे और कह दे कि मैं इतना पॉपुलर हो गया हूं कि अब लोकतंत्र की जरूरत ही नहीं है। मतलब खड़गे भी ये मान रहे हैं कि इस बार PM Modi की जीत तय है, क्योंकि 2024 में फिर से Modi जी प्रधानमंत्री बनेंगे, तभी तो वो अगली बार इलेक्शन नहीं होने देंगे ना। वहीं खड़गे अपने बयान पर खुद ही फंस गए तो उन्होंने पहले वाले बयान का खंडन किया और कहा कि आगामी Lok Sabha चुनाव में भाजपा 100 सीटों से भी आगे नहीं बढ़ सकेगी। लेकिन अब खड़गे कुछ भी कहें, लेकिन इसे ही कहते हैं अपने ही जाल में खुद फंस जाना। वहीं BJP नेता और केंद्रीय मंत्री Jyotiraditya Scindia ने एक्स पर लिखा कि खड़गे जी की इस बात से पूरा देश आज सहमत है कि अब की बार 400 पार। जैसे ही खड़गे का ये बयान वायरल हुआ, Congress की नींद उड़ गई और अब Congress के नेता सोशल मीडिया पर सफाई देते फिर रहे हैं। सिंधिया के एक्स पोस्ट पर Congress नेत्री Supriya Shrinate ने लिखा है कि श्रीमत IT cell के ट्रोल से भी बदतर हैं आप। खड़गे जी का वाक्य काट छाट कर लगाने के बजाय पूरा दिखाइए। जब उन्होंने कहा अब की बार आप 100 में सिमट जाएंगे। आप भी सुनिए खड़गे का वो बयान जो वायरल हो रहा है।
और लेकर आपका इतना बहुमत है, अब तो पहले 330, 334 की, अपने तो 400 पार हो रहा है।
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएँ।